Hello everyone, my name is Nikhil and welcome to the channel. आज का ये वीडियो है SSC Stenographer के नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग है। SSC Stenographer 12th pass student के लिए एनडीओ को अगर मैं हटा दूं तो सबसे हाईएस्ट पेड गवर्नमेंट जॉब है। इसकी सैलरी पचास हज़ार से साठ हज़ार तक आप डायरेक्टली एज अ ट्वेल्थ पास पहुंच सकते हो। सब इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर लेवल के पोस्ट आप ले सकते हो, जो कि एक ग्रेजुएट लेता है, वो भी सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्थ पास के लिए। इस जॉब के अंदर दो तीन बातें अच्छी हैं और दो तीन बातें बुरी हैं, जो मैं आपको स्टार्टिंग में बता देता हूँ। सबसे अच्छी बात यह है कि इसके अंदर मैथ का पेपर है ही नहीं, एक मार्क्स का भी मैथ का पेपर नहीं है। दूसरी अच्छी बात यह है कि इसके अंदर प्रीलिम्स और मेंस का कॉन्सेप्ट ही नहीं है, मेंस एग्जामिनेशन है ही नहीं इसके अंदर, सिर्फ और सिर्फ प्रीलिम्स देना है, उसमें भी तीन पेपर होंगे, मैथ का पेपर तो है ही नहीं। ठीक है। बुरी बात क्या है? बुरी बात यह है कि इसके अंदर स्किल टेस्ट देना है, जिसके बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। दूसरी बुरी बात है इसका कट ऑफ। इस नौकरी के अंदर टोटल आपके दो सौ क्वेश्चन होते हैं, एक सौ बीस मिनट मिलते हैं सॉल्व करने के लिए, और एक सौ बीस मिनट में जो कट ऑफ जाता है एक सौ छियालीस जाता है ग्रेड सी का और ग्रेड डी का जाता है एक सौ इकतीस, जो लास्ट टाइम गया था। बहुत ज्यादा कट ऑफ है और इस तरह के कट ऑफ अचीव करना बिना mock test के नामुमकिन है। सिर्फ ये नहीं, किसी भी नौकरी का अगर आपको mock test नहीं दोगे ना, आप वहां पे पीछे रह जाओगे, या तो रैंक कम आ जाएगी या फिर फेल हो जाओगे। तो यहां पर मैं आपको mock test रिकमेंड करता हूं SSC Stenographer के लिए भी या किसी भी सरकारी नौकरी के लिए। पाँच सौ सत्तर से ज्यादा सरकारी नौकरियां आपको अवेलेबल है। जी बिल्कुल, टेस्टबुक पास की बात कर रहा हूं मैं आपको। और mock test से सिर्फ ये नहीं कि आपकी स्पीड इंप्रूव होगी, आपको टाइप ऑफ क्वेश्चंस पता चलेंगे, कहां आपकी कमियां रह रही है, वो आपको कंपटीशन, बड़ा mock test दो जहां पे ज्यादा बच्चे देते हैं ताकि आपको आसपास का कंपटीशन पता चले। टेस्टबुक पास इन सारे चीजों में बेस्ट है। टेस्टबुक पास आपको एक पास देगा जिसमें सारे जितनी भी सरकारी नौकरी आपने फॉर्म भरा होगा या भरने वाले हो सब कवर होंगे। तैंतालीस हज़ार से ज्यादा mock test इसके अंदर अवेलेबल है, साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा एग्जामिनेशन से कवर करता है, साढ़े तेरह लाख से ज़्यादा एक्टिव यहाँ पे यूजर्स हैं जो स्टूडेंट दे रहे हैं, पच्चीस करोड़ से ज़्यादा mock test लोग यहाँ पे अटेम्प्ट कर चुके हैं, सात हज़ार से ज़्यादा प्रीवियस ईयर पेपर्स अवेलेबल हैं, दस से ज़्यादा अलग अलग भाषाओं में आप mock test दे सकते हो। मेरा Coupon Code है N I K H I L Nikhil, बीस परसेंट का आपको डिस्काउंट मिलेगा आप इस पास को परचेस करोगे तो। एक साल वाला ले लो मैं तो कहूंगा, और जितनी भी एक साल में नौकरी आने वाली है ना, हर एक mock test जो आपका फॉर्म नहीं भी भरे होगे जो आएगा वो सब कुछ इसके अंदर आपको मिल जाएगा। तो टेस्टबुक पास बेहतरीन है mock test में, पैसे के मामले में भी इससे सस्ता कोई भी नहीं है देश में, और ना क्वालिटी वाइज इससे अच्छा है। और ये हमेशा रेगुलरली आपको mock test इंक्लूड करते रहते हैं, ऐड करते रहते हैं अपने टेस्टबुक पास के अंदर। तो चलिए नोटिफिकेशन को देखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं डेट्स का। तो बीस अगस्त दो हज़ार बाईस से इसका फॉर्म स्टार्ट हो चुका है भरना, आप चाहो तो अप्लाई कर सकते हो। पांच सितंबर दो हज़ार बाईस इस फॉर्म को भरने का आखिरी डेट है। फी भरने का छह सितंबर दो हज़ार है। इसके बाद अगर आप ये फॉर्म भरते हो, कुछ आपसे गलतियां हो जाती हैं तो कोई बात नहीं, 7 सितंबर को दोबारा ये फॉर्म खुलेगा। जो लोग गलती किए होंगे वो अपनी गलतियां सुधार सकते हैं। और इसके एग्जामिनेशन डेट की बात करें तो नवंबर 2022 में इस फॉर्म का आपका एग्जामिनेशन हो जाएगा। एक ही पेपर है, मैथ भी यहां पर आपको देने की जरूरत नहीं है और आपका सिंगल एग्जामिनेशन से ही नौकरी भी लग जाएगी। तो ये हमने डेट्स देख लिया। अब हम आ जाते हैं एप्लीकेशन फीस के ऊपर। फीस की बात करूं तो मेल, जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट है उनको 100 रुपए एप्लीकेशन फीस देनी है, बाकी सबके लिए फ्री है। तो कोई भी कैटेगरी की फीमेल हो, जनरल हो, ओबीसी हो, कुछ भी हो, जीरो रुपए एप्लीकेशन फीस है, एक रुपये भी नहीं देना। और SC ST physically handicap student को भी एक रुपये नहीं देना। तो मेल कैंडिडेट जो कि जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी हैं, इनको ही सौ रुपए देना है। ये हो गई एप्लीकेशन फीस की बात। अब हम पोस्ट के ऊपर आ जाते हैं। देखिए यहाँ पर पोस्ट की डिटेल नहीं बताई गई है कि कितनी पोस्ट आपके यहाँ पे निकली हुई है, तो पोस्ट की बात यहाँ पे नहीं कर सकते हैं, लेकिन आपको आइडिया दिया जा सकता है कि कितनी पोस्ट निकलेगी। देखिए एसएससी सीपीओ का भी नोटिफिकेशन निकला था, 4000 के आसपास पोस्ट थी, लगभग दो गुना था लास्ट नोटिफिकेशन से, क्योंकि 2021 में कोई उसकी नोटिफिकेशन निकली नहीं थी क्योंकि कोविड चल रहा था, तो लगभग दो गुना निकला था एसएससी सीपीओ का। तो वैसे ही एसएससी स्टेनो का लास्ट टाइम 850 के आसपास था, तो इस बार 1600-1700 पोस्ट के आसपास निकलने के चांसेस हैं। कट ऑफ में बहुत फर्क पड़ेगा, इसका बिल्कुल पड़ेगा। कट ऑफ मुझे लगता है कि 5 से 6 नंबर के आसपास तो कम होगा इस बार का, सीपीओ का भी होगा और इसका भी होगा। तो एक बार लास्ट ईयर का आपको आइडिया देता हूं कि किस तरीके का इसके अंदर पोस्ट होता है, कैसे क्या चीजें होती हैं। तो एक बार आप स्क्रीन पे देख लीजिए, आपको दिख रहा होगा अलग अलग डिपार्टमेंट, जैसे bureau of police research and development, civil vigilance commission CVC जिसको बोलते हैं, ऐसी अलग अलग मिनिस्ट्री होती है। इन मिनिस्ट्री के अंदर स्टेनोग्राफर की नौकरी लगती है। जैसे स्टेनोग्राफर ग्रेड सी की आपकी नौकरी लगेगी, आपको पोस्ट दिखेगा कि हाँ ये पोस्ट है, और इसके अंदर आपको ग्रेड पे बयालीस सौ रुपये मिल रहा होगा, कहीं कहीं छियालीस सौ रुपये मिल रहा होगा ग्रेड सी के अंदर। जहां बयालीस सौ आपको ग्रेड पे मिल रहा होगा ना, बयालीस सौ का मतलब है दरोगा यानी sub inspector, forty two hundred grade pay. Forty six hundred grade pay जहां पे लिखा होगा ना, वो आपका होगा इंस्पेक्टर लेवल का रिक्रूटमेंट। इसके अलावा ग्रेड डी के अगर आप नौकरी पाओगे स्टेनोग्राफर में, वो भी मंत्रालय के अंदर ही होगी। इसके अंदर आपको चौबीस सौ रुपए ग्रेड पे होगी। ये इन तीनों के अंदर सबसे कम सैलरी वाला है। आपको SSC Stenographer के बारे में बताऊं तो स्टेनोग्राफर जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की रिक्रूटमेंट है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट का जितना भी डिपार्टमेंट है, जितने भी मिनिस्ट्रीज हैं, उसके अंदर स्टेनोग्राफर की नौकरी इसी के थ्रू लगती है। नीचे लेवल से लेकर के ऊपर के लेवल तक आप इसी के थ्रू नौकरी पाते हो। तो यहाँ पर जो स्टेनोग्राफर ग्रेड डी की नौकरी है वो सबसे छोटी नौकरी होती है। ये नौकरी जो पाएगा उसका प्रमोशन होगा 3-4 साल में, तो ग्रेड सी में बयालीस सौ ग्रेड पे पे पहुंचेगा। उसके 1-2 साल बाद प्रमोशन पाएगा तो 4600 ग्रेड पे पहुंचेगा। और सिर्फ यही एग्जामिनेशन देकर के आप तीनों ही पोस्ट में डायरेक्ट नौकरी पा सकते हो। छियालीस सौ में भी, बयालीस सौ में भी, चौबीस सौ में भी, बस आपकी रैंक के ऊपर ही सारा डिपेंड करेगा कि आपकी रैंक क्या आ रही है। ठीक है, यहीं पर हम सैलरी की बात भी कर लेते हैं। देखिए मैं बड़ा चढ़ा के सैलरी जबरदस्ती नहीं बताऊंगा, ग्रॉस सैलरी बहुत ज़्यादा अस्सी नब्बे हज़ार एक लाख रुपए है, इतनी सैलरी नहीं मिलने वाली। आपको सीधे सीधा सैलरी बताता हूँ।
ग्रेड डी के लिए चौबीस सौ जिसका ग्रेड पे है उसकी सैलरी होगी तीस से पैंतीस हजार रुपए। जो बयालीस सौ वाला है उसकी सैलरी आपकी होगी पैंतालीस हजार से पचास हजार रुपए। और जो आपका ग्रेड सी के अंदर छियालीस सौ ग्रेड पे है उसकी सैलरी होगी पचपन हजार से साठ हजार के आसपास, ठीक है। और आपका अगर ऐसी जगह पोस्टिंग होती है, बहुत अच्छे शहरों में पोस्टिंग होती है, तो इन सारी सैलरियों के अंदर आप आठ से दस हजार रुपए और जोड़ लीजिए, ठीक है। आप छियालीस सौ ग्रेड पे वाले में और बयालीस सौ ग्रेड पे वाले में तो बारह हजार पंद्रह हजार तक जोड़ सकते हैं। तो ये हो गया टोटल सैलरी का हिसाब। इसके अंदर आप प्रमोशन अगर आप लग जाता है, चलो ग्रेड सी में मेरी नौकरी लग गई, कहां तक पहुंच सकता हूं मैं, तो आप डायरेक्टर लेवल तक पहुंच सकते हो किसी डिपार्टमेंट में। आप वैसे काम वही कर रहे होगे, उन्हीं का मेंटेनेंस कर रहे होगे, आप ये नहीं कि किसी और डिपार्टमेंट के डायरेक्टर बन जाओगे, लेकिन आपकी पोजीशनिंग वो डायरेक्टर लेवल की होगी, रैंक वही होगी, कैबिन वही मिलेगा आपको। तो अच्छी नौकरी है। ये हो गया जॉब प्रोफाइल, सैलरी वगैरह हर चीज़ हमने देख लिया। अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर जो कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। सबसे पहले एज की बात कर लेते हैं। एज की यहाँ पे बात की जाए तो दोनों का ही, दोनों पोस्ट का अलग अलग एज का रिक्वायरमेंट है। ग्रेड सी की बात करें तो ग्रेड सी में अट्ठारह साल से लेकर के तीस साल तक के लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और ग्रेड डी में 18 से 27 साल, यानी 18 से 27 ग्रेड डी, 18 से 30 ग्रेड सी के लोग नौकरी अप्लाई कर सकते हैं। ये एज का रिक्वायरमेंट है। रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया हुआ है तीन साल पांच साल जो आपको नॉर्मल मिलता है ओबीसी वगैरह में, एस सी एस टी में यहाँ पर भी मिलेगा, फिजिकली हैंडीकैप्ड का भी मिलेगा, एक्स सर्विसमैन का भी मिलेगा। और अगर आप विडो है, विधवा है और आपकी दोबारा शादी नहीं हुई है तो पैंतीस साल तक हो आप तब भी अप्लाई कर सकते हो। तो बहुत अच्छी चीजें हैं यहाँ पे, एज रिलैक्सेशन काफी दिया हुआ है। अब हम आ जाते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन में। आखिर भाई क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए इस नौकरी के लिए? भाई मस्त एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए। कोई भी ट्वेल्थ पास इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। क्या साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स मांगता है? कुछ भी हो आप, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप अप्लाई कर सकते हो। परसेंटेज का रिक्वायरमेंट है, कुछ भी नहीं है, थर्टी थ्री परसेंट आया हो, नाइन्टी थ्री परसेंट आया हो, आप अप्लाई कर सकते हो। आपके ट्वेल्थ में टेन प्लस टू था, क्या था, कोई नहीं पूछ रहा। आपने ट्वेल्थ ओपन से किया होगा, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप तब भी अप्लाई कर सकते हो। तो कोई भी एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट नहीं है। ट्वेल्थ में आप एक साल फेल हो गए थे, अगले साल पास हुए तो भी आप चाहो तो अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। फिजिकली हैंडीकैप्ड स्टूडेंट भी यहाँ पर इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। अब एक फाइनल क्वेश्चन आएगा कि क्या ट्वेल्थ अपीयरिंग स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते। ये फॉर्म को भरने का जो आखिरी डेट है पांच सितंबर तक आपकी डिग्री आपके हाथ में होनी चाहिए। डिग्री मतलब ट्वेल्थ पास आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए ऑनलाइन। ऑनलाइन रिजल्ट आपका अगर आ चुका है तो आप ट्वेल्थ पास हो चुके हो। माइग्रेशन सर्टिफिकेट, आपका पासिंग सर्टिफिकेट, करेक्टर सर्टिफिकेट कब मिलता है कोई फर्क नहीं पड़ता। ऑनलाइन रिजल्ट आपका डिक्लेयर हो चुका है ट्वेल्थ का, तो आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अपीयरिंग वाले स्टूडेंट नहीं कर सकते हैं इस फॉर्म को अप्लाई। समझ में आया आपको? तो बस यही था यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन। एक दो पॉइंट और बता दूं कि आप इस पूरे देश में कहीं के भी नागरिक हो ना, फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। मेल फीमेल भी कर सकते हैं। फीमेल के लिए बहुत अच्छी नौकरी है, बिल्कुल आप नौकरी कर सकते हो। ये बहुत अच्छा, इसके अंदर कोई टाइमिंग का भी टेंशन नहीं होता है और काम भी आपका नॉर्मल जो आपका सैटरडे संडे छुट्टी वाली नौकरी है, तो हर किसी के लिए नौकरी अच्छी है, रिकमेंडेबल है और ट्वेल्थ पास को ऐसी नौकरी मिलती नहीं है। वैसे एक यहाँ पे रिक्वायरमेंट इस एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अलावा और है वो रिक्वायरमेंट का ये एग्जाम ले लेते हैं। तो हम क्या करते हैं ना, एग्जामिनेशन पैटर्न को देखना शुरू करते हैं, वहीं पे इसकी बात भी कर लेंगे। तो देख लेते हैं कौन कौन से प्रोसेस से गुजर के आपकी नौकरी लगने वाली है एग्जामिनेशन पैटर्न में। एग्जामिनेशन पैटर्न में टोटल दो पार्ट है, पहला है रिटन टेस्ट और उसके बाद है आपका स्किल टेस्ट। रिटन टेस्ट है वो सिंगल है, मैथ का पेपर भी नहीं है। स्किल टेस्ट जो आपका है वो इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। रिटन टेस्ट का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस भी नहीं है, है ऑब्वियसली पास तो करना ही है, बट बहुत ज्यादा भी नहीं है। तो चलिए पहले रिटन टेस्ट देख लेते हैं। रिटन टेस्ट में आपके टोटल होंगे तीन पेपर। सबसे पहले होगा रीजनिंग का पेपर, 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स। उसके बाद जनरल अवेयरनेस का 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स। उसके बाद आपका इंग्लिश का होगा 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स। टोटल आपको टाइमिंग दो घंटे मिलेंगी, तो आपके 200 क्वेश्चन हो गए 200 मार्क्स के, सॉल्व करने के मिला आपको 120 मिनट यानी दो घंटे। यहाँ पर आपको इंग्लिश को छोड़ करके बाकी दोनों ही टॉपिक्स के अंदर हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में पेपर देने का चांस मिलेगा। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे पॉइंट टू फाइव है यानी वन बाई फोर्थ। तो ये हो गया टोटल आपका रिटन एग्जामिनेशन। बस आपको यही देना है और कोई दूसरी चीज है नहीं रिटन एग्जामिनेशन, ना डिस्क्रिप्टिव ना कुछ। इसके बाद सीधा आपका स्किल टेस्ट होने वाला है। यहाँ पर आपको बता दूं इंग्लिश आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए, बहुत अच्छी मतलब कि बेसिक क्लियर होना चाहिए। बहुत अच्छी इंग्लिश नहीं बोल पाते हो कोई फर्क नहीं पड़ता बोलने से। यहाँ पे बेसिक अगर आपका क्लियर है ना तो आप इसका इंग्लिश अटेम्प्ट कर पाओगे, क्रैक कर पाओगे। एसएससी सीएचएसएल से थोड़ा ऊपर लेवल का इंग्लिश आएगा, सीजीएल सीपीओ से थोड़ा नीचे लेवल का इंग्लिश आएगा। इंग्लिश का लेवल इसका ठीक ठाक होगा, नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा होंगे, वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस होंगे इसके अंदर, ठीक है, वो हम सिलेबस में देखेंगे। तो रिटन एग्जामिनेशन के बाद आप पहुंचेंगे स्किल टेस्ट के ऊपर। स्किल टेस्ट का पैटर्न देख लेते हैं। ग्रेड सी और ग्रेड डी की नौकरी के लिए दोनों के लिए ही अलग अलग तरीके के स्किल टेस्ट होने वाले हैं। ग्रेड सी के अंदर दो नौकरियां थी, बयालीस सौ और छियालीस सौ, अलग अलग नहीं है, इनका एक ही है, ठीक है, तो दो होगा, दोनों का आपको बता देता हूं। ग्रेड सी के लिए आपको डिक्शन दिया जाएगा दस मिनट का। एक्चुअली दोनों के लिए 10 मिनट का डिक्शन दिया जाएगा, मतलब 10 मिनट तक आपको या तो इंग्लिश में या तो हिंदी में, जो आपको एप्लीकेशन फॉर्म में चुनना पड़ेगा। अच्छा, जो एप्लीकेशन फॉर्म भरते वक्त आप लैंग्वेज चुनोगे ना, इंग्लिश और हिंदी, वो इसके लिए होगा, रिटन टेस्ट के लिए नहीं होगा। रिटन टेस्ट और हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल होता है, वो शॉर्ट हैंड के लिए होगा। तो वहां पर इंग्लिश अगर आपकी टाइपिंग हो गई, इंग्लिश शॉर्ट हैंड आता होगा तो इंग्लिश चुनना, वरना हिंदी चुनना। तो यहां पर हो गया 10 मिनट का हिंदी चुना होगा तो हिंदी, इंग्लिश चुना होगा तो इंग्लिश, वहां पर डिक्शन होगा, जिसमें 10 मिनट में जो आपको बोलेंगे वो 100 वर्ड्स पर मिनट के हिसाब से बोलेंगे ग्रेड सी की नौकरी के लिए, और 80 वर्ड्स पर मिनट के हिसाब से बोलेंगे ग्रेड डी की नौकरी के लिए, और आपको उसका शॉर्ट हैंड करना होगा। अब मुझे पता है शॉर्ट हैंड नहीं पता होगा क्या होता है, तो यहां पर मैं क्लियर कर देता हूं। पेपर होने में तीन महीने हैं, शॉर्ट हैंड सीखा जा सकता है, ठीक है, बहुत मेहनत करना पड़ेगा लेकिन शॉर्ट हैंड सीखा जा सकता है। शॉर्ट हैंड क्या होता है? बेसिकली एक लैंग्वेज है जो कि हमारी जो नॉर्मल लैंग्वेज है उसको छोटे में कन्वर्ट करने के लिए लिखा गया है। छोटे में कन्वर्ट तो मैं भी कर सकता हूं कि मैं भी कुछ कुछ लिख दिया हो गया छोटे में कन्वर्ट, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर मैं किसी ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट हूं, अगर मैं एक रिपोर्टर हूं, मैं कहीं रिपोर्ट करने गया और मैंने उन चीज़ों को रिपोर्ट कर दिया अपने हिसाब से छोटी भाषा में, और मैं बीमार पड़ गया और वो रिपोर्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो कोई भी न्यूज़पेपर में या फिर मीडिया में मेरा वो लैंग्वेज समझ नहीं पाएगा, क्योंकि मैं छोटे में लिख रहा हूँ अपने हिसाब से, क्योंकि वो उतने बड़े स्टेटमेंट को नहीं लिख सकते।
तो यहाँ पर इसीलिए जनरलाइज्ड एक चीज कर दी कि जनरलाइज्ड लैंग्वेज है बेसिकली शॉर्ट हैंड। तो ये शॉर्ट हैंड की जनरलाइज्ड लैंग्वेज बनाई गई है कि ये एक लैंग्वेज है। जैसे the, T H E the को डॉट लिख देते हैं शॉर्ट हैंड की भाषा में, ठीक है। मतलब साइंस ऐसे हैं, एक सिंगल आपको वर्ड मिलेगा, वो एक डंडा उसके लिए बना रहे होंगे, एक छोटी सी लाइन यहाँ बना रहे होंगे, और आपको पूरी की पूरी लाइन मैं स्क्रीन में दिखा दूंगा कैसे शॉर्ट हैंड दिखता है, लिखा हुआ कैसे दिखता है और उसका शॉर्ट हैंड कैसे दिखता है, या फिर लेटर्स कैसे होते हैं, उनका क्या मतलब होता है। मैं एक वैसे डिटेल वीडियो बनाने का सोच रहा हूँ, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा अगर शॉर्ट हैंड के ऊपर डिटेल वीडियो जानना है कि कैसे सीखना है, क्या है, बेसिक यहीं बता के खत्म कर दूंगा, तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं आपको उसका वीडियो बना करके दूंगा। तो शॉर्ट हैंड बेसिकली पूरी भाषा है जिसमें आपको सीखना पड़ेगा, हर वर्ड्स का, लेटर्स का सिंबल है, उस सिंबल आपको बना करके लिखना है। एक पेज के अंदर आप सिंबल वाला लिखोगे वो तीन पेज के बराबर होगा किसी के स्पीच के। तो ये है बेसिकली शॉर्ट हैंड, इसकी आपको यहाँ पे पेपर देना है। इसके बाद क्या होगा, सिर्फ इतना ही नहीं है, ये शॉर्ट हैंड में तो आपने लिख लिया, वो भाषा में तो लिख लिया, अब उसको ये पता करना है ना भाई आपने ये तो लिख लिया अपने हिसाब से, अब ये सही है कि नहीं, तो इसका आपको टाइपिंग भी करना है। अब जो आपने लिख दिया इसको टाइप भी करना है, क्योंकि काम भी इसके अंदर ही है। टाइपिंग टेस्ट क्या होगा वो आपको बताता हूं। टाइपिंग टेस्ट जो होगा वो इंग्लिश और हिंदी दोनों के लिए अलग होगा, ग्रेड डी और ग्रेड सी दोनों के लिए अलग होगा। ग्रेड डी की सबसे पहले बात कर ले, ग्रेड डी की इंग्लिश भाषा को 50 मिनट दिया जाएगा इसी चीज को टाइप करने के लिए जो उन्होंने ऊपर लिखा हुआ है। और हिंदी भाषा में आप होगे तो 65 मिनट यानी पैंसठ मिनट दिया जाएगा टाइपिंग के लिए। अगर आप ग्रेड सी के लिए अप्लाई किए हो इंग्लिश भाषा में तो 40 मिनट दिया जाएगा, 40 मिनट्स। और स्टेनोग्राफर ग्रेड सी हिंदी में अप्लाई किए हो तो 55 मिनट दिया जाएगा यानी 55 मिनट। तो वही जो आपने ऊपर लिखा था आपने शॉर्ट हैंड में, उसको टाइप करना है यहाँ पे, और ये जो समय मैंने आपको बताया यह समय दिया जाएगा टाइपिंग करने के लिए। ये इकट्ठा एक साथ हो जाएगा कि आपको ऊपर वाला 10 मिनट दिया गया करने के लिए, 10 मिनट के बाद आपको ये 50 मिनट मिलेंगे टाइप करने के लिए। तो ये हो गया स्किल टेस्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है इसको समझना, I think समझ में आ गया आपको। रिटन टेस्ट हुआ, स्किल टेस्ट हुआ, जो इन दोनों को पास करेगा वो आ जाएगा हमारे मेरिट लिस्ट में, सिलेक्शन हो गया तो आपकी नौकरी हो गई। बस यही था और कुछ भी नहीं था एग्जामिनेशन पैटर्न। तो अब हम बुक्स के बारे में देखें उससे पहले आपको बता दूं कि याद है स्टार्टिंग में mock test बताया था, यहाँ पर फिर से बताता हूँ, mock test बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बुक्स यहाँ पर आपको नॉलेज देगी, बट ये एग्जामिनेशन में स्पीड भी चाहिए, बहुत ज़्यादा स्पीड चाहिए। तो mock test तो रिकमेंडेड ही है, आपको करना ही पड़ेगा, mock test देना ही पड़ेगा, एग्जामिनेशन क्रैक नहीं किया जा सकता। 140 का कट ऑफ नहीं अचीवेबल है 120 मिनट में अगर mock test नहीं दोगे तो। तो बुक आपको तो लेनी है, mock test भी लेना है, लिंक मैंने डाल दिया डिस्क्रिप्शन में, एक बार जरूर चेकआउट कर लेना। तो बुक्स यहाँ पर सिंगल बुक है दो तीन मार्केट में ले सकते हो, मैं खासा को रिकमेंड नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मैं उनको पढ़ा ही नहीं हूँ, पढ़ा नहीं हूँ, उनको टेस्टिंग नहीं किया तो हटा दीजिए, सिंगल बुक के बारे में बात नहीं करूंगा। हर एक टॉपिक के लिए एक बुक मैं यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड कर देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे इंग्लिश के। इंग्लिश के अंदर यहाँ पर अगर आपकी इंग्लिश वीक है ना, तीन महीने का टाइम है, अच्छा करने का मन है, तो लूसेंट की इंग्लिश परचेस कर लीजिए, उससे आपका काम चल जाएगा। इस स्टेनोग्राफर के अंदर क्वेश्चन जो है मैंने एसपी बख्शी से देखे हैं बहुत ज्यादा रिपीट होते हुए।
एसपी बख्शी हर एग्जामिनेशन में मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ, पर SSC Stenographer के अंदर एसपी बख्शी की जो इंग्लिश है वो काफ़ी ठीक ठाक है, काम आ सकती है। इसके अलावा जो एसेंशियल इंग्लिश अगर आपने पहले से ही ले रखा है, मेरे हर वीडियो पर रिकमेंडेशन है, कुछ लेने की जरूरत नहीं है, इससे काम चल जाएगा। अगर आपको न्यू लेना है तो मैं कहूँगा एसपी बख्शी वाली जो आपकी किताब है इस एग्जामिनेशन के लिए वो थोड़ी सी बेटर है। हर एग्जामिनेशन में काम आ जाएगा, लेकिन हर एग्जामिनेशन के लिए थोड़ा सा ये बेटर रहेगा आपका एसेंशियल इंग्लिश, क्योंकि लेटेस्ट एडिशन में निकला हुआ है, चीज़ें अच्छे तरीके से कवर्ड है। तो एसेंशियल इंग्लिश और एसपी बख्शी और लूसेंट तीनों में आपको समझ में आ गया। इंग्लिश आपका वीक है, नहीं आता है तो लूसेंट ले लो भाई, उसमें इंग्लिश हिंदी में समझाया गया, अच्छी किताब है। और नेक्स्ट बुक पे आते हैं। नेक्स्ट बुक आते हैं हम लोग जनरल अवेयरनेस के ऊपर। भाई यहाँ पर क्या पढ़ना है, लूसेंट पब्लिकेशन की आती है जनरल अवेयरनेस की किताब, येलो कलर की इतनी मोटी सी रामबाण किताब है। हर स्टूडेंट जो सरकारी नौकरी की तैयारी का खाली सोच लेता है ना, उसके पास ये बुक होनी चाहिए। बहुत अच्छी किताब है, उसको परचेस कर लीजिए। इसको क्यों रिकमेंड करते हैं यार, एक हजार बार तो इसका नया एडिशन निकल चुका है, इसकी एरर लगभग ना के बराबर है, इसमें एरर ही नहीं है, तो बहुत अच्छी किताब है। लूसेंट ले लिया आपने। करंट अफेयर्स पे आ जाते हैं। करंट अफेयर्स यहाँ पे आपको जो चाहिए वो चाहिए, दो तरीके के सेट हैं। मैगजीन आपको पसंद है तो प्रतियोगिता दर्पण की मैगजीन लीजिए, लास्ट छह मंथ का एडिशन। इसके अलावा मेरे टेलीग्राम ग्रुप के अंदर मैं प्रीवियस ईयर पेपर्स भी दे दूंगा इस एग्जामिनेशन के। इसके अलावा मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में डाल चुका हूं योजना, पूरी मत पढ़ना योजना, बस ये देख लेना कि योजना में क्या-क्या चीजें निकली हुई हैं, ऊपर ऊपर से देख लेना। मैं नौ महीने की योजना डाल चुका हूं, ठीक है। योजना के अलावा कुरुक्षेत्र भी मैंने वहां पे डाला है, आप चाहो तो उसको पढ़ सकते हो, बहुत ज्यादा यहाँ पे काम नहीं आएगा, एक दो क्वेश्चन मुश्किल से आएंगे। ये हो गया आपका, ये सब कुछ नहीं पढ़ना और किताब बताओ जो छोटे में हमारा काम चला दे। तो क्वार्टरली करंट अफेयर्स आती है दिशा पब्लिकेशन की, लास्ट दो क्वार्टर की आप वो किताब ले लो, उससे आपका काम चल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, ठीक है। तो क्वार्टरली करंट अफेयर्स ले लीजिए, काम चल जाएगा। ये हो गया जनरल अवेयरनेस का पार्ट। अब रीजनिंग की बुक पे आ जाते हैं। रीजनिंग की बुक देख लेते हैं कि कौन सी आपको बेस्ट है इस नौकरी के लिए। देखिए SSC Stenographer की आप तैयारी कर रहे हो, इसके बाद आप ग्रेजुएशन अपना कंप्लीट करोगे और ग्रेजुएशन में भी जाकर के आपको रीजनिंग की तैयारी करनी पड़ेगी। किसी भी सरकारी नौकरी की आप एग्जाम दे लो, या फिर ट्वेल्थ पास में हो या फिर ग्रेजुएशन में हो। तो यहाँ पर अच्छी किताबों में दो किताबें अवेलेबल हैं, एक एस चांद पब्लिकेशन की वर्बल नॉन वर्बल रीजनिंग है और आपकी सेकंड है दिशा पब्लिकेशन की एसेंशियल रीजनिंग। दोनों किताब अच्छी हैं। वर्बल नॉन वर्बल जो है एस चांद पब्लिकेशन की है, आर एस अग्रवाल की है। ये किताब इतनी मोटी है, ठीक है, बहुत मोटी है, लगभग सारे एग्जामिनेशन कवर्ड होंगे, कैट भी कवर होगा, हर एक चीज के अंदर कवर होगा। बट अगर आप ऐसा चाहते हो बुक जिसमें थोड़ा सा कम सिलेबस हो, इतनी मोटी बुक है आपके एसेंशियल रीजनिंग, कवर सबको चाहिए, इसमें सीजीएल की तैयारी हो, बैंकिंग की तैयारी हो, हर एक तैयारी हो जाएगी, दोनों बुक में हो जाएगी आपकी तैयारी, दोनों ही बेस्ट है। तो आप एसेंशियल रीजनिंग ले लीजिएगा। अगर आपको छोटी बुक चाहिए और कंटेंट लगभग उसी के टाइप का चाहिए तो आप एसेंशियल रीजनिंग पे जाइए। आपको भाई मेरे को कोई भी एग्जामिनेशन आ जाए, कुछ भी देना पड़ जाए, मैं कुछ भी दे सकता हूँ, कल को मेरा मूड बदल जाए, कोई एग्जामिनेशन में देना चाहता हूँ, तो एस चांद आर एस अग्रवाल जो है वो तो बेस्ट है, उतनी मोटी किताब है वो, उसमें सब एग्जामिनेशन का सिलेबस कवर्ड है। तो ये हो गए सारे के सारे बुक्स की बातें, सारे बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आपको लेना होगा तो।
अब हम आ जाते हैं सिलेबस के ऊपर, देख लेते हैं भाई आखिर हर टॉपिक से किस टाइप के क्वेश्चन आने वाले हैं। तो चलिए सिलेबस देखना शुरू करते हैं। सबसे पहले इंग्लिश की बात करते हैं। इंग्लिश में सबसे पहला टॉपिक है हमारा बेसिक्स। बेसिक्स और कॉन्सेप्ट्स हैं इंग्लिश के। उसके बाद आपका वोकैब, फिर ग्रामर, उसके बाद sentence structure, synonyms, antonyms, writing ability, cloze test, comprehension, parajumble, phrase replacement, spotting error, direct and indirect speech. अब हम आते हैं रीजनिंग पे। रीजनिंग में है हमारा सिमिलरिटीज एंड डिफरेंसेस, उसके बाद analogy, problem solving, space visualisation, judgement analysis, decision making, visual memory, relationship concept, discriminating observation, arithmetical reasoning, number series, non verbal series, verbal and figure classification. ये आपको दिख रहा होगा सब एसएससी सीएचएसएल वाला सिलेबस है, वही यहाँ चेपा हुआ है। सीजीएल, सीपीओ सब में लगभग यही है, बस क्वेश्चन के लेवल्स अलग अलग होते हैं। ठीक है, अब हम आ जाते हैं जनरल अवेयरनेस के ऊपर। सबसे पहले टॉपिक है करंट इवेंट। करंट इवेंट के बाद आपका Indian and its neighbouring countries, history, geography, general polity with emphasis on Indian constitution, Indian independence movement, award and honours, books and authors, latest appointments, important dates and events, scheme launched by government of India, art, culture, sports and economies. यहाँ पर आपको जो भी नए इवेंट है ना वो योजना से मिल जाएंगे, और जितने भी आपके इसके अंदर ज्योग्राफी, कॉन्स्टिट्यूशन, ये सारा पार्ट है ना वो लूसेंट से आपको मिल जाएगा। लूसेंट तो सारा खत्म कर देना है आपको। हाँ, साइंस वाला जो पार्ट होगा लूसेंट का वो भी आप पढ़ लेना, क्योंकि इस पेपर में आता है, बहुत बार देखा गया है इसके अंदर क्वेश्चंस आता है। पिछले साल के पेपर में 2022 के मतलब बता रहा हूँ, क्वेश्चन आए थे जनरल साइंस के, जिसमें आपका बायो के भी कुछ क्वेश्चन बने थे, फिजिक्स के भी बने थे, केमिस्ट्री के भी बने थे। तीनों पढ़ लेना बहुत जरूरी है। अब हम आ चुके हैं हमारे लास्ट पार्ट पर जो कि कट ऑफ है। कट ऑफ एक बार देख लेते हैं पिछले साल का। देखिए पिछले साल का जो कट ऑफ है उसमें जो आपका ग्रेड सी है और ग्रेड डी है, दोनों का अलग अलग कट ऑफ निकला था। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं ग्रेड सी का। ग्रेड सी के कट ऑफ आप स्क्रीन पे देख सकते हो, जिसमें आपका अनरिजर्व्ड के लिए यानी जनरल के लिए 146.79 कट ऑफ है। सबसे कम कट ऑफ आपका जो है फिजिकली हैंडीकैप्ड के नीचे के तीन कैटेगरी के लिए है। विजुअली हैंडीकैप्ड जो है सबसे कम 55 उन्हीं का है। ओबीसी 142, एसटी 117 और शेड्यूल कास्ट 132। अब हम आ जाते हैं ग्रेड डी पे। ग्रेड डी में है जो हमारा वो है अनरिजर्व्ड एंड जनरल के लिए 131.2। उसके बाद आप देख सकते हो स्क्रीन पे 103 एससी है, एसटी के लिए 84 है, ओबीसी के लिए 126 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 83.5 है। ठीक है, तो आजकल ओबीसी से अच्छा ईडब्ल्यूएस में अप्लाई करने का हिसाब है। ओबीसी ईडब्ल्यूएस अगर आप दोनों होगे तो ईडब्ल्यूएस अप्लाई करना, यही हमारा आज का मेन पॉइंट था कट ऑफ बताने का। कट ऑफ आपको समझ में आया 146, 131, ये कट ऑफ था ग्रेड सी का और ग्रेड डी का। और ये कितने में से 200 में से 120 ही मिनट मिलेगा। एक मिनट में एक क्वेश्चन से ज्यादा क्वेश्चन करना नहीं है, सही करना है। बहुत अच्छी खासी प्रैक्टिस चाहिए। कट ऑफ बहुत हाई है, इस साल कट ऑफ कम जाने का चांस है। लगभग मैं आपको बता रहा हूँ 131 से ये कट ऑफ 125, 126 तक जाएगा, मतलब, और आपका 146 से 138, 139 तक कट ऑफ आएगा। बट आप ये सोच के मत चलिए, जो ये कट ऑफ लिखा हुआ है ना ये आप टारगेट बना के चलिए और इसके हिसाब से ही तैयारी करिए कि इतना अटेम्प्ट करना है। mock test दीजिए, mock test के मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ, दबा के mock test दीजिए ताकि आपको अपना अटेम्प्ट का पता चल जाए कितने समय पे कितना कर पा रहे हो, कहाँ इंप्रूवमेंट करना है। तो बस ये था आज के वीडियो में। आई होप आपको इस वीडियो से फायदा मिला हो। अगर आपको इस वीडियो से फायदा मिला तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट करें अपनी राउट को, और अगर आपको ऐसे और वीडियो देखने होंगे तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.